तो फाइनली दोस्तों हीरो ने लॉन्च कर दी है Xtreme 125R 125 cc engine के साथ एक स्पोर्ट्स बाइक, जिसमें कंपनी ने बहुत ही ऐसे एडवांस फीचर्स और फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर्स दिए हैं। और बाइक की जो प्राइस है वो क्या रहने वाली है, कब से बाइक आपको शोरूम में देखने को मिलेगी, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर्स में ना इस बाइक में आपको 37 mm डायमीटर के फ्रंट टेलीस्कोपिक फॉर्क आपको मिल जाएंगे, काफी मोटे मोटे। और दूसरा इसमें रियर में seven step pre load adjustable monoshock suspension मिल जाएगा, जो कि बहुत ही कम कंपनी आपको ये सब लगा कर देती है। और ये जो पिछला वाला सस्पेंशन है ये शोवा कंपनी का दिया गया है। और दूसरा फर्स्ट इन सेगमेंट इसमें single channel ABS braking system मिल जाएगा, जिसमें 276 mm डायमीटर की फ्रंट में डिस्क ब्रेक आपको मिल जाएगी, जो कि आपको टॉप मॉडल में ही देखने को मिलेगा एबीएस। और इससे नीचे वाला जो मॉडल है बेस मॉडल, उसमें सिर्फ आपको आईबीएस इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम ही देखने को मिलेगा। और हेडलैम्प की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो टेल लैम्प है वो आपको एच शेप में दे दी गई है, जो कि टोटल एलईडी में है। और बाइक की जो हेडलाइट है वो भी आपको पूरी की पूरी एच शेप में देखने को मिलेगी, जो कि एलईडी में दी गई है। और साथ में आपको एलईडी विंकर्स भी आपको मिल जाएंगे, साथ में हैजार्ड स्विच भी आपको मिल जाएगा। सबसे पहले लुक्स की अगर मैं बात करूं तो भाई Xtreme 125R bike का जो लुक है वो आपको थोड़ा सा स्पोर्टी में देखने को मिलेगा। और कंपनी भाई इस बाइक का जो माइलेज क्लेम कर रही है वो है 66 किलोमीटर प्रति लीटर का। तो ये पूरी तरह से एक फ्यूल एफिशिएंट बाइक है। तो इस Xtreme 125R bike में ना आपको ग्लैमर वाला इंजन नहीं मिलेगा, ये एक नया 125 सीसी का स्प्रिंट ईवीटी टेक्नोलॉजी वाला इंजन है, जिसमें ईवीटी मतलब कि इंजन बैलेंसर टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेगी। इस इंजन की जो मैक्स पावर रहने वाली है वो है 11.55 पीएस की बयासी सौ पचास आरपीएम पर। और ये सुपर रिफाइंड इंजन आपका कहलाएगा, जो कि फ्यूल एफिशिएंट है। तो माइलेज भी आपको काफी अच्छा निकाल कर देगा, वाइब्रेशन आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगी। इस बाइक का जो एग्जॉस्ट है वो आपको Xtreme 160R वाला मिल जाएगा। पिछला जो टायर हगर है वो आपको सिंगल साइड कनेक्टेड मिल जाएगा और इसमें स्प्लिट वाली सीटें आपको मिल जाएंगी, जो कि काफी अच्छी कुशन और फॉर्म के साथ दी गई है। तो बाइक की जो बॉडी प्रोफाइल है वो काफी ज्यादा एग्रेसिव है, काफी ज्यादा स्टाइलिश है। जितनी भी 125 सीसी में बाइक आती है तो इसमें बहुत ऐसे एडवांस फीचर्स आपको मिल जाएंगे। तो भाई इस बाइक में ना आपको फुल डिजिटल मीटर कंसोल का सेटअप मिलेगा। ये वही वाला मीटर दिया गया जो आपको Xtreme 160R में देखने को मिलता है। तो इसमें आपको आरपीएम मीटर भी मिल जाएगा, डिजिटल में फ्यूल गॉज भी मिल जाएगा, घड़ी भी आपको मिल जाएगी, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर भी आपको मिल जाएगा, स्पीडोमीटर आपको मोटे मोटे अक्षरों में देखने को मिलेगा। सबसे बड़ी बात यह है ना कि भाई इसमें गियर पोजीशन इंडिकेटर आपको मिल जाएगा कि बाइक आपकी कौन से गियर में चल रही है। हालांकि इस बाइक में आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा और इस बाइक में आपको light weight heavy duty frame का यहाँ पर कंपनी ने इस्तेमाल किया गया है। भाई पीछे में आपको ड्रम ब्रेक मिल जाएंगी और 120 mm के आसपास आपको ट्यूबलेस चौड़ा वाला टायर आपको मिल जाएगा लगभग। और जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी आपको एक के आसपास देखने को मिली जाएगी। और बाइक का जो पेट्रोल टैंक है वो भी काफ़ी ज़्यादा शार्प एजिस में दिया गया है। तो हीरो की बैजिंग है, 125R के स्टिकर आपको मिल जाएंगे काउल्स के ऊपर में। तो टोटल थ्री कलर ऑप्शन में कंपनी ने इस बाइक को आज ही लॉन्च किया गया है। तो चलिए बाइक की On Road price के बारे में बात कर लेते हैं। तो newly launch Hero Xtreme 125R की आईबीएस बेस मॉडल में जो एक्स शोरूम कीमत है वो है नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़, पिचानवे हज़ार रुपये। और बेस मॉडल की जो ऑन रोड कीमत आने वाली है वो है आरटीओ इंश्योरेंस के साथ वो है एक लाख चौदह हज़ार के आसपास, दो सौ तीन सौ रुपये ऊपर नीचे हो सकते हैं, ठीक है। बाकी Xtreme 125R का जो एबीएस वाला सिंगल चैनल एबीएस वाला जो टॉप मॉडल है उसकी जो एक्स शोरूम कीमत वो है निन्यानवे हज़ार पाँच सौ रुपये, ninety nine thousand five hundred rupees. और टॉप मॉडल की जो ऑन रोड कीमत आने वाली है इस बाइक की वो है एबीएस में एक लाख उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास। और ये बाइक आपको 20 फरवरी 2024 से सभी हीरो के शोरूम में देखने को मिल जाएगी, तो आप विजिट कर लेना। तो ये जो बाइक है वो सीधा सीधा इंडियन मार्केट में टक्कर देने वाली है एन एस एक सौ पच्चीस को और टीवीएस की रेडर 125 को। आपको ये बाइक कैसी लगी, क्या सोचते हैं, कमेंट में अपनी राय जरूर दें। अगर आप भी जानना चाहते हैं आपके शहर में इस बाइक की ऑन रोड कीमत क्या रहने वाली है तो कमेंट करें अपनी सिटी का नाम, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली।